की सबसे पहली और बड़ी खबर, आज झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren को ईडी ने भेजा पांचवा समन। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren को प्रवर्तन निदेशालय ने पांचवा समन भेजा है। मीडिया की खबरों को माने तो कथित झारखंड के जमीन घोटाले मामले में मुख्यमंत्री hemant soren को ईडी ने 4 अक्टूबर के लिए समन भेजा है। खबरों को माने तो hemant soren ने शनिवार को झारखंड उच्च न्यायालय में एक याचिका दायर कर कथित मनी लॉन्ड्रिंग मामले में प्रवर्तन निदेशालय की ओर से उन्हें जारी समन को चुनौती दी थी। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने 18 सितंबर को मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े कथित मामले में ईडी की ओर से जारी समन के खिलाफ सोरेन की याचिका पर विचार करने से इनकार कर दिया था। न्यायमूर्ति अनिरुद्ध बोस और न्यायमूर्ति बेला एम त्रिवेदी की पीठ ने मामले में राहत के लिए मुख्यमंत्री को झारखंड हाईकोर्ट का रुख करने की छूट दे दी थी। झारखंड में बड़ा हादसा, नदियों की तेज धारा में बहे पांच बच्चे। झारखंड के धनबाद और हजारीबाग जिले में मंगलवार को दो अलग-अलग घटनाओं में पांच बच्चे नदियों की तेज धारा में बह गए। इनमें से तीन बच्चों के शव बरामद कर लिए गए हैं, जबकि दो अन्य का तीन घंटे बाद भी कोई पता नहीं चल पाया है। दोनों घटनाएं झारखंड के स्थानीय लोक पर्व करम पूजा के बाद विसर्जन के दौरान हुई। धनबाद में बाघमारा थाना इलाके की जमुनिया नदी में करम पूजा की डाली के विसर्जन के दौरान पांच बच्चे नहाने के लिए नदी में उतरे और गहरी धार में बहते चले गए। पांचों बच्चे बहने लगे तो कुछ लोगों की नज़र उन लो-, उन पर पड़ी। उन्हें मशक्कत के बाद बाहर निकाला गया, जहां डॉक्टरों ने इनमें से दो को मृत घोषित कर दिया। झारखंड में लेडी सुपरवाइजर पदों पर भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू। झारखंड में महिला सुपरवाइजर भर्ती एग्जाम के लिए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया 26 सितंबर से शुरू हो चुकी है। एग्जाम में शामिल होने के इच्छुक उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट J S S C dot N I C dot I N पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने की अंतिम तिथि 25 अक्टूबर 2023 तक है। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग जेएसएससी की ओर से महिला सुपरवाइजर के कुल 448 पदों पर भर्तियां की जाएंगी, जिसके लिए 21 वर्ष से 38 वर्ष के बीच के उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आरक्षित श्रेणी के उम्मीदवारों के लिए ऊपरी आयु सीमा में छूट लागू है। उम्मीदवारों के पास किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से समाजशास्त्र, मनोविज्ञान, गृह विज्ञान में कम से कम स्नातक की डिग्री होनी चाहिए।
बड़ी खबर है, आसमानी बिजली का कहर, बिछ गई मवेशियों की लाशें। लातेहार से बड़ी खबर है, लातेहार जिले में मंगलवार की शाम लगभग पाँच बजे हुए जोरदार वज्रपात की चपेट में आने से एक साथ कई मवेशियों की मौत हो गई। खबरों को माने तो बेला में हुई इस घटना के बाद सनसनी मच गया। बताया जा रहा है कि मंगलवार शाम को बारिश के दौरान बिजली गिरने की घटना हुई। इस दौरान बालूमाथ थाना इलाके के गणेशपुर पंचायत अंतर्गत चमातू ग्राम की ओजा टोला में दो दर्जन बकरे और बकरियों की मौत हो गई। इसमें सभी की मौत मौके पर ही मौत हो गई। बता दें कि सभी बकरे और बकरियां पास के जंगल में चारा खाने के लिए गई थी। इसी बीच बारिश के साथ जोरदार वज्रपात हुआ और उसकी चपेट में ये सभी मवेशी आ गए। झारखंड में भूमिहीन आदिवासियों को मिलेगा वन पट्टा। झारखंड के सीएम hemant soren के निर्देश पर झारखंड के भूमिहीन आदिवासियों को वन पट्टा देने के लिए अक्टूबर से बड़े पैमाने पर वनाधिकार अभियान अबुआ वीर दिशोम अभियान शुरू होने जा रहा है। इस प्रक्रिया को सशक्त और पारदर्शी बनाने के लिए वन क्षेत्र के अंतर्गत प्रत्येक ग्राम में वनाधिकार समिति यानी एफआरसी, अनुमंडल स्तरीय वनाधिकार समिति एसडीएलसी और जिला स्तरीय वनाधिकार समिति डीएलसी का पुनर्गठन किया जाएगा। खबरों को माने तो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग ने वनाधिकार अभियान की रूपरेखा तैयार कर ली है। मुख्यमंत्री अक्टूबर से दिसंबर तक चलने वाले वनाधिकार अभियान अबुआ वीर दिशोम अभियान की शुरुआत राज्य स्तरीय प्रशिक्षण सह कार्य जी हाँ कार्यशाला के माध्यम से करेंगे। झारखंड के 25 अभ्यर्थियों को सांकेतिक रूप से मिला नियुक्ति पत्र। केंद्र सरकार द्वारा आयोजित हो रहे रोजगार मेले के तहत मंगलवार यानी 26 सितंबर को झारखंड की राजधानी रांची समेत पूरे देश भर के 46 स्थानों पर सरकारी नौकरियों में चयनित इक्यावन हजार से अधिक अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र सौंपा गया। इस अवसर पर सीसीएल सभागार में आयोजित कार्यक्रम में केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा, राज्यसभा सांसद आदित्य साहू, रांची विधायक सीपी सिंह, रांची सांसद संजय सेठ समेत कई गण्यमान्य अतिथि मौजूद रहे। इस दौरान इस कार्यक्रम में 25 अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र सौंपा गया। इस मौके पर केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा कि इक्यावन हजार युवाओं को पूरे देश भर में नियुक्ति पत्र वितरित किया गया है। इसके साथ ही अब तक 9 लाख की संख्या पार हो चुकी है।
केंद्र सरकार होम लोन इंटरेस्ट पर सब्सिडी देने की योजना पर कर रही काम। छोटे घर खरीदारों के लिए केंद्र सरकार कई योजनाएं लाती रही हैं। इसी कड़ी में केंद्र सरकार एक और योजना लाने का विचार कर रही है। मीडिया की खबरों को माने तो केंद्र सरकार छोटे घर खरीदारों के लिए एक नई होम लोन सब्सिडी योजना शुरू करने की योजना पर काम कर रही है। माना जा रहा है कि केंद्र सरकार की इस योजना से शहरी क्षेत्र में निम्न आय वर्ग के लगभग 25 लाख होम लोन आवेदकों को फायदा हो सकता है। हालांकि सब्सिडी किससे मिलेगी और किसे नहीं, यह घर की संख्या पर निर्भर हो सकता है। माना जा रहा है कि इस योजना पर आगामी पाँच वर्षों में लगभग सात हजार करोड़ रुपए केंद्र सरकार खर्च करने की तैयारी कर रही है। बता दें कि अब तक इस योजना को केंद्र सरकार ने लॉन्च नहीं किया है। संभावना जताई जा रही है कि आगामी कुछ महीनों में यह योजना लॉन्च की जा सकती है। बता दें कि स्वतंत्रता दिवस 2023 में लाल किले से भाषण देने के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घोषणा की थी कि सरकार एक नई योजना लॉन्च करेगी, जिसके साथ जी हां जिससे यह शहरों में किराए के घरों में रहने वाले लोगों को सस्ता होम लोन दिया जाएगा। इस दौरान उन्होंने कहा था कि उनकी सरकार एक नई योजना लेकर आएगी, जिससे उन परिवारों को लाभ मिलेगा जो शहरों में रहते हैं, लेकिन किराए के मकान में या झुग्गियों में रहने को मजबूर हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सौंपे इक्यावन हजार युवाओं को ज्वाइनिंग लेटर। रोजगार के अवसरों और युवा सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के उद्देश्य से एक महत्वपूर्ण कदम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को रोजगार मेला के अवसर पर लगभग इक्यावन हजार युवाओं को नियुक्ति पत्र सौंपे हैं। देश भर में छियालीस जगहों पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से युवाओं को नियुक्ति पत्र दिए गए। दरअसल यह नौवां रोजगार मेला था। इससे पहले आठवां रोजगार मेला 28 अगस्त को आयोजित किया गया था। इसमें इक्यावन हजार एक सौ छः युवाओं को ज्वाइनिंग लेटर सौंपे गए थे। इस बार ज्वाइनिंग लेटर पाने वाले अभ्यर्थी पिछले कुछ दिनों में केंद्र सरकार के अलग अलग विभागों में भर्ती हुए हैं। इनमें वित्तीय सेवा विभाग, डाक विभाग, स्कूल शिक्षा विभाग, उच्च शिक्षा विभाग, रक्षा मंत्रालय, राजस्व विभाग, स्वास्थ्य मंत्रालय और परिवार कल्याण, परमाणु ऊर्जा विभाग, रेल मंत्रालय, लेखा परीक्षा और लेखा विभाग, परमाणु ऊर्जा विभाग और गृह मंत्रालय समेत अन्य विभाग शामिल हैं। इस रोजगार मेले पर पीएम मोदी ने नई भर्तियों के नियुक्ति पत्र पाने वाले युवाओं को संबोधित करते हुए कहा कि हमारा देश ऐतिहासिक उपलब्धियों और फैसलों का साक्षी बन रहा है। पिछले नौ साल में इनोवेटिव तरीके से बड़े बदलाव हुए हैं। तकनीक का इस्तेमाल करने से भ्रष्टाचार घटा है और सुविधाएं बढ़ी हैं। भारत में दो हज़ार रुपये के नोट को लेकर नया अपडेट।
दो हज़ार रुपये के नोट बदलने की अंतिम तारीख लगभग आ गई है, लेकिन पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए के नोट अभी भी बैंकों तक नहीं पहुंचे हैं। दरअसल भारतीय रिजर्व बैंक ने इस साल 19 मई को एक सर्कुलर जारी किया था, जिसमें उसने 2000 रुपये के नोट को बदलने या जमा करने का आदेश दिया है। इन नोटों को जमा करने या बदलने के लिए अब केवल चार दिन शेष हैं। अगर आपने अभी तक 2000 रुपये के नोट बैंक में जमा नहीं कराए हैं तो 30 सितंबर से पहले ये काम अवश्य पूरा कर लें। आरबीआई ने 2000 के, जी हाँ, 2000 रुपये के नोट बदलने और जमा करने की आखिरी तारीख 30 सितंबर तय की है, जिसके चलते अब केवल चार दिन बचे हैं। बैंक को 30 सितंबर तक 2000 रुपये के नोट बदलने या जमा करने को कहा गया है। लोगों को 2000 रुपये के नोट वापस करने के लिए प्रोत्साहित करते हुए बैंक ने कहा है कि यह कानूनी है। अब तक तीन हज़ार छप्पन अरब रुपए बैंकों में वापस आ चुके हैं। वहीं सात फीसदी नोट अभी भी बैंक में जमा नहीं हुए हैं। बता दें कि सरकारी दिशा निर्देशों के अनुसार दो हज़ार रुपये के नोट बदलने या बैंक में जमा करने के लिए किसी दस्तावेज की ज़रूरत नहीं है। ग्राहक एक बार में बीस हज़ार रुपये के नोट, जी हाँ, दस नोट जमा कर सकते हैं। वहीं अन्य मूल्य वर्ग के बचे हुए नोटों को बदला जा सकता है। हालांकि जिन लोगों के पास बैंक खाता है वे कितनी भी संख्या में दो हज़ार रुपये के नोट जमा कर सकते हैं। एक बड़ी खबर है, अब दवा से उगेंगे नए दांत, जापानी वैज्ञानिकों ने किया कमाल। जापान के वैज्ञानिक एक ऐसी दवा पर काम कर रहे हैं जो मरीजों को पूरी तरह से नए दांत उगाने में मदद कर सकती हैं। यह दुनिया की पहली ऐसी दवा होगी जो प्राकृतिक रूप से नए दांत उगाएगी। यह हर उम्र के लोगों पर असरदार होगी। जापान टाइम्स की रिपोर्ट के अनुसार क्योटो विश्वविद्यालय के टोरेगेम बायो फार्मा में यह दवा विकसित की जा रही है। वैज्ञानिक जुलाई 2024 से इसका परीक्षण शुरू करने के लिए तैयार हैं, जिसके बाद 2030 तक बाजार में इस दवा के उपलब्ध होने की संभावना है। दरअसल मनुष्यों और जानवरों के पास समान रूप से टूथ बड होता है। यह बच्चों में नया दांत बनाने की क्षमता रखती हैं। हालांकि ज़्यादातर मामलों में ये बड्स विकसित नहीं होते हैं और अंत में गायब हो जाते हैं। कंपनी ने अब इसी को लेकर एक एंटीबॉडी दवा डेवलप की है जो मुंह में उन प्रोटीन्स को रोकती हैं जो टूथ बड के विकास को लॉक करता है। साल 2018 में एक जानवर जिसे फेरेट्स के रूप में माना, जी हाँ, जाना जाता है, उसे वैज्ञानिकों द्वारा एंटीबॉडी दवा दी गई, जिसके परिणाम स्वरूप उसमें नए दांतों का सफलतापूर्वक विकास हुआ। इंसानों की तरह ही इन पेरेट्स के बच्चे और अस्थायी दांत दोनों होते हैं। ऐसे में कंपनी अब एनोडोंटिया के रोगियों पर परीक्षण करने की योजना बना रही है।